Press the bell icon on the YouTube app and never.
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Bharat is India पर। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक बहुत इंटरेस्टिंग और एक मजेदार वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें आप देखेंगे पत्रकार Arzoo kazmi जी को, जो कि ना सिर्फ बात करेंगी हमारे प्यारे देश Bharat पर, पर बात करेंगी भारतीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र Modi ji पर। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा और बहुत मजा आएगा। तो इसे अंत तक देखें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए इंटरेस्टिंग और मजेदार वीडियोस लाते रहें। तो चलिए पहले ये वीडियो देखते हैं और अंत में इसके बारे में बात करेंगे। जय हिंद, जय Bharat.
ब्रेकिंग एपिसोड के साथ हम हाजिर हैं और इससे पहले कि हम चलें न्यूज की तरफ, आप सबसे रिक्वेस्ट है कि जिस जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। साथ साथ जी बेल आइकॉन को भी क्लिक कर देंगे तो जैसे ही कोई नई वीडियो आएगी आपको तुरंत ही पता लग जाएगा। जी हाँ, यानी कि नोटिफिकेशन आपको आ जाएगा। वैसे आजकल बहुत से लोग कह रहे हैं कि नोटिफिकेशन नहीं आ रहा है, तो आ, उन लोगों से मेरी रिक्वेस्ट है कि एक बार फिर जो है वो बेल आइकॉन को क्लिक करें और दो बार बल्कि क्लिक करें, एक बार क्लिक करें उसको ऑफ करने के लिए, फिर दोबारा क्लिक करें ऑन करने के लिए, शायद फिर नोटिफिकेशन आने लगे। क्योंकि कई लोगों ने ये भी शिकायत की है कि जी नोटिफिकेशन नहीं मिल रहा। अब हम उसमें क्या कर सकते हैं, नोटिफिकेशन आना चाहिए। ये खैर यूट्यूब वाले भी आजकल मुझे लग रहा है या तो रोजा रख रहे हैं, इस वजह से उनको उनके भी रोजे शायद शुरू हो गए हैं और इसलिए उनका दिमाग काम नहीं कर रहा, क्योंकि वाकई में आजकल रोजे जो हैं अभी बस आठ या नौ रोजे रह गए, आठ रह गए, हाँ ट्वेंटी टू है आज, ट्वेंटी, हाँ बाईस रोजे हो गए हैं, तो जी आठ रोजे और रह गए। और होता यह है कि वो एक बच्चन साहब की मूवी थी ना, उसमें कहते हैं ऊपर वाला भूखा जगाता जरूर है, भूखा सुलाता नहीं है। तो वो बिल्कुल ठीक कह रहे थे, इसलिए कि जब तक खा ना लेना नींद नहीं आती। तो इसलिए उसमें रिलीजन का कोई लेना देना नहीं है। साइंटिफिक तरीके से अगर आप सोचे, साइंस को बीच में लाएं, तो बिल्कुल अगर इंसान भूखा होता है तो उसको नींद भी नहीं आती। तो बच्चन साहब पता नहीं वहां पे क्या डायलॉग बोल के चले गए, लेकिन खैर हमारा भी यही हाल है कि जी आ, दिन में जो है वो रोजा होता है तो हमने कुछ खाया पिया नहीं होता, तो हमसे काम नहीं होता, गला बार बार सूख जाता है हमारा, बात नहीं की जाती। और जब अफ्तार हो जाता है, यानी जब हम पकौड़े वकौड़े खा लेते हैं, उसके बाद तो इतनी नींद आती है, इतनी नींद आती है, मैं आप लोगों को क्या बताऊं कि ऐसा लगता है बस अभी गिरेंगे और सो जाएंगे। और अक्सर ऐसा होता भी है, सो भी जाते हैं और उसके बाद एक दो घंटे के बाद उठते हैं फ्रेश होकर और फिर वीडियो बनानी शुरू कर देते हैं। लेकिन ये जरूर है कि अब आठ रोजे रह गए हैं और जी um, कोई खास तैयारियां मुझे ईद की दिखाई नहीं दे रही हैं। मेरी तो छोड़ें जी, मैं तो इंतहाई गरीब इंसान हूँ और आपको जैसे पता ही है कि मैं तो एक शर्ट लेने गई थी, यानी वो शर्ट जो थी वो थर्टी थाउजेंड की थी, आप सोचें। उसके साथ उसका ट्राउजर जो था वो टेन थाउजेंड का था और जो दुपट्टा था वो भी टेन थाउजेंड का था, यानी फिफ्टी थाउजेंड का वो पूरा सिर्फ एक सेट यानी कि एक ड्रेस जो था वो बन रहा था। अब हम पाकिस्तानी तो खैर नहीं पहन सकते, लेकिन कुछ पाकिस्तानी ले भी रहे थे। इसका मतलब है pakistan जो है वो इतना अफोर्ड कर सकते हैं पाकिस्तानी के इस तरह का ड्रेसेस ले सके। वो तो मैं ही गरीब हूँ और मेरी दुआ है कि वो आ, हमारे एक बड़े अच्छे दोस्त हैं, हमारे बड़े अच्छे मित्र हैं और आ, अक्सर हमें बातें सुनाया करते हैं। उनका कहना था कि वो बहुत अच्छा अपना चैनल भी बहुत अच्छा चलाते हैं, मैं तो उनकी तारीफ करते नहीं थकती और उन्हीं की वजह से मुझे इतना बोलना आ गया है। और उन्होंने कहा था कि जी मुझे 25 लाख मिल रहे हैं और न जाने वो 25 लाख कब मिलेंगे मुझे, उनके मुंह में घी शक्कर। मैं कहती हूँ कि ऊपर वाला उनकी ज़बान मुबारक करे और वो दिन भी आए जब मैं 25 लाख मुझे मिला करें तो मैं फिर वो ड्रेस ज़रूर ले पाऊंगी। लेकिन फिलहाल तो खैर मैंने देखा उसको चार पांच बार लेके मैंने वो जो मिरर लगे होते हैं शॉप के अंदर वहां पे लगा लगा के देखा, हाँ बहुत अच्छा लग रहा है, वेरी गुड वेरी गुड, वापस रख दिया। फिर तो मैं आगे वापस अब ले लिया है, ईद का ड्रेस ले लिया है, कोई सस्ता मजबूत टिकाऊ किस्म का, तो वो हम ईद पे ही पहनेंगे और तभी आपको दिखाएंगे। खैर अभी हम आगे बढ़ते हैं और आपको ये बताते चलें कि बात हम करेंगे आज सबसे पहले अमित शाह जी की, जो कि इंडियन पॉलिटिशियन है, बीजेपी के मेंबर भी हैं, काफी एक्टिव हैं और बहुत से भाषण वाषण भी देते रहते हैं मोदी जी के साथ साथ। और अब उनका कहना ये है कि जी नेहरू जी को उन्होंने जो है वो इल्जाम लगाया है, नेहरू जी को उन्होंने रिस्पॉन्सिबल ठहराया है जम्मू कश्मीर के ऊपर के जो 370 लगाई गई थी, उनके ख्याल से वो बिल्कुल गलत था और उसके रिस्पॉन्सिबल जो है वो जवाहरलाल नेहरू, जी हाँ, उनको उन्होंने ठहराया। उनका कहना है उनकी वजह से ऐसा हो गया। तो खैर अब तो वो चले गए ना, और अब तो आपने 370 भी हटा दी, तो आप रहने दें। उस वक्त उनको क्या समझ आई होगी, क्या सिचुएशन होगी, आपको आ, हो सकता है उस सिचुएशन का ना पता हो जब 370 लगाई गई थी। तो मेरा ख्याल है कि अब जो लोग चले गए हैं, जिन्होंने कुछ काम किया था, अब उनको क्या उनके ऊपर नाराजगी दिखानी या नाराज होना, अब तो चल रहा है ना काम आपका। बहरहाल pakistan की तरफ से भी बार बार जो है वो कश्मीर कश्मीर तो किया जाता है और किया जाता रहेगा। हमें भी इंतजार है कि कभी ना कभी कश्मीर का इशू जो है वो सॉल्व हो। आ, बहुत दिन हो गए जी, आ, मोदी जी जो है वो अब जाहिर है कि अपने इलेक्शन कंपेन में बिजी हैं, तो इस वजह से आ, कुछ और एक्टिविटीज नहीं हो रही जो उनकी पहले हुआ करती थी, जो हम अक्सर देखते थे कि जिस तरह से कोई ना कोई इनॉग्रेशन या कुछ चल रहा होता था, वो सब कुछ अब नहीं हो रहा। बात हम करेंगे मुख्तार अंसारी की। जी हाँ, मुख्तार अंसारी कि अभी रिसेंटली आपने देखी होगी न्यूज़, बिल्कुल ट्विटर ट्रेंड भी चल रहा था कि मुख्तार अंसारी को जो है वो हार्ट अटैक हुआ था, जिससे कि उनकी डेथ हुई है। और उसके बाद हमने एक शो भी बनाया था विक्रम सिंह साहब के साथ, डॉक्टर विक्रम सिंह साहब के साथ, जो कि यूपी पुलिस में भी रह चुके हैं, और उन्होंने बताया कि किस तरह से ये एक गैंगस्टर था और इसने कितने लोगों की जान ली, कितने लोगों को परेशान किया। लेकिन हैरत की बात यह है कि ट्विटर के ऊपर कई जगह पर इन्हें मसीहा भी लिखा हुआ दिखाई देता है, और लोग मसीहा क्यों लिख रहे हैं वो तो खैर हमें अभी तक समझ नहीं आई है। लेकिन जो लोग ये कहते हैं कि जी वो जो है हाफिज सईद या इस तरह के लोगों को pakistan ने बड़ा संभाल के रखा है और लोग उनके बड़ा फॉलोअर्स हैं उनके यहाँ पर, तो आप ये भी देख लीजिए कि Bharat में भी मुख्तार अंसारी की तरह के लोग हैं या थे, और अभी और भी होंगे कि ना, जिनके लोग फॉलो, जिनको लोग फॉलो करते हैं, जिनके फॉलोअर्स हैं। तो इसलिए हम लोगों को अब आप कहना बंद कर दीजिए। वैसे हम तो अब हर जगह पे बदनाम हो ही गए हैं, हमारा तो सबको ही पता है कि हमारे यहाँ कैसे कैसे लोग रहते हैं और लोग उनके फॉलोअर्स भी हैं, उनके फैंस भी हैं। लेकिन Bharat में भी ऐसा हो रहा है, ये देखकर मुझे काफी हैरत हुई है कि एक गैंगस्टर जो है उसको मसीहा भी बताया जा रहा है और उसकी डेथ के ऊपर लोग जो है बहुत बड़ी तादाद में निकले, जबकि अब्दुल कलाम आजाद जो कि प्रेसिडेंट भी रह चुके हैं Bharat के और काफी मशहूर पर्सनालिटी है उनकी, लेकिन जब उनकी डेथ हुई तो बहुत थोड़े लोग आए। लेकिन इससे आप अंदाजा लगाइए कि दोनों तरफ जहालत एक ही जैसी है, ऐसा हम कह सकते हैं, क्योंकि अगर हमारे यहाँ कुछ गलत हो रहा है तो ठीक आपके यहाँ भी उस तरह से नहीं चल रहा। तो इस वजह से मैंने तो कई ऐसे लोगों की भी ट्वीट देखी जिन्हें बड़ा माना जाता है, बहुत नामी गिरामी किस्म के, समझे फेमस किस्म के जर्नलिस्ट हैं, एक्टिविस्ट हैं, वो भी जो है वो मुख्तार अंसारी के डेथ के ऊपर जो है उन्होंने बड़े अफसोस के जो है वो ट्वीट्स लगाए। तो आप फिर कम से कम अगर आपके यहाँ यानी Bharat में अगर ये सब कुछ हो रहा है तो फिर हमें तो ना ही कहिए ना, हम तो फिर डिजर्व करते हैं कि हम हाफिज सईद और इस किस्म के लोगों को फिर संभाल के रखें। लेकिन बहरहाल कहीं ना कहीं कुछ गड़बड़ है जो कि Bharat को भी देखना होगा और pakistan को भी ठीक करनी होगी। बहरहाल बात, बात करेंगे बांग्लादेश की। आ, जी बांग्लादेश की आपको नजर आ रही है हसीना वाजिद। जी हाँ, उनका कहना ये है कि जी पहले बीवियों की साड़ियां जलाओ और फिर Bharat का क्या बायकॉट करो। जी हाँ, Bharat का कोई बायकॉट करने की बातें चल रही हैं, लेकिन उनका यही कहना है हसीना वाजिद का कि पहले तो साड़ियां जलाओ और फिर Bharat का बायकॉट करो, इसलिए कि साड़ियां तो बांग्लादेश में भी बहुत पहनी जाती हैं। अब मुझे नहीं पता Bharat के लिए अचानक से बांग्लादेश में लोगों को एकदम क्या प्रॉब्लम हो गई है, वरना तो पहले बहुत अच्छे टर्म से, बल्कि कहा तो ये जाता है कि बांग्लादेश बनवाया ही Bharat ने है और ये इल्जाम pakistan बार बार लगाता है। लेकिन खैर इसमें एक, एक सच ये भी है कि जब बांग्लादेश pakistan के साथ था तो उस वक्त जो वहाँ के लोग थे, जो बंगालीज थे, उनके साथ pakistan ने बहुत बुरा सलूक किया था। इस वजह से भी वो हमें छोड़कर जाना चाहते थे और चले गए, और मेरे ख्याल है उनके लिए बेहतर ही हुआ, तभी वो आज अपनी जगह पर बेहतर काम कर रहे हैं, आगे की तरफ बढ़ रहे हैं। और हमारा जो हाल है वो किसी से ढकी छुपी बात नहीं है, हमें मतलब किसी को बताने की जरूरत नहीं है, लेकिन सब लोग जानते ही हैं कि क्या हो रहा है। खैर Modi ji जो है वो कोई अपनी इलेक्शन कैंपेन में ऐसा लग गए हैं, ऐसा लग गए हैं कि ना तो अब वो किसी चीज का इनॉग्रेशन करेंगे, ना कोई प्रोजेक्ट शुरू करेंगे। जाहिर है जब तक इलेक्शंस कंप्लीट नहीं हो जाते और वो दोबारा नहीं आ जाते। कल भी मेरी अपने एक दोस्त से बात हो रही थी आ, India में, तो उनसे यही कह रही थी कि यार वो तो ठीक है कि अब Modi ji इलेक्शन तक जो है वो कुछ और काम नहीं करेंगे, सिर्फ इलेक्शन में हिस्सा लेंगे, लेकिन अगर Modi ji या डॉक्टर जयशंकर या कोई और लोग और काम नहीं करेंगे तो pakistan के यूट्यूबर्स जो है वो आखिर वीडियो कैसे बनाएंगे? इसलिए कि हम तो वीडियो ही में लोग ज्यादातर बनाते ना कि अब Bharat की इकोनॉमी यहाँ चली गई, अब Bharat ने ये कर दिया, अब Modi ji ने ये इनॉग्रेशन कर दी, अब जी चंद्रयान हो गया। तो अगर ये सब कुछ नहीं होगा तो फिर ये सब लोग करेंगे क्या? इसलिए कि और बाकी न्यूज जो है वो तो इतनी ज्यादा इंटरेस्ट के साथ लोग नहीं देखते। मगर खैर होपफुली Modi ji और कुछ नहीं कर रहे तो कम से कम कोई धमकी लगा दीजिए pakistan को, कह दीजिए पीओके ले लेंगे, घुस के मारेंगे, एयर स्ट्राइक कर देंगे, पानी बंद कर देंगे, ये कर देंगे, वो कुछ तो बोलिए ना, ताकि फिर ये होगा ना हम लोग वीडियो बना लेंगे। बाकी तो हमें पता है आपने कुछ नहीं करना, क्योंकि आप बहुत अच्छे इंसान हैं, आपने हमारे ऊपर कोई अटैक वटैक नहीं करना और यहाँ पे हमने भी कोई चूड़ियां नहीं पहन रखी, ये याद रखिएगा। लेकिन हाँ ये है कि आ, अगर आप कोई थोड़ा थोड़ा अगर कोई प्रोजेक्ट्स वगैरह नहीं कर पा रहे तो एक हल्की फुल्की धमकी लगा दीजिए कम से कम, या ये बोल दीजिए कि pakistan के साथ बात हो सकती है, इलेक्शन के बाद हम सोचेंगे, अपनी पॉलिसीज को चेक करेंगे, दोबारा से देखेंगे कि क्या हो सकता है। कुछ तो कहिए ना, ताकि हमारे यूट्यूबर्स तो बेचारे बावले हो गए, उनको समझ में नहीं आ रहा आखिर करें तो क्या करें। खैर छोड़िए।
दोस्तों आशा करता हूँ कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और हमेशा की तरह Arzoo kazmi जी का चुलबुला अंदाज आपको काफी पसंद आया होगा और ये वीडियो आपको काफी मजेदार लगी होगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें और अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और एक बार फिर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और मजेदार वीडियोस लाते रहें। तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसी किसी जबरदस्त वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय Bharat.